Hello everyone and once again welcome to WSQ Tech YouTube channel. मैं हूँ मर्तर स्कीरो, दोस्तों लाश्ट वीडियो में हम लोग ने बात करी थी एक real estate rent business model की और उसमें हम लोग ने देखा था किस तरीके से अगर आपका real estate rent business model है, यह rent business है तो किस तरीके से आप उसके लिए content marketing strategy formulate कर सकते हैं, अलग-अलग phases में आपको किस तरीके से content को deliver करना है, ताकि आप जो आपका prospect है उसको काईदे से acquire कर सके और उसको acquire करने के बाद उसको retain कर सके और उससे कुछ value ले सके, तो अगर आपने वो last वाला वीडियो नहीं देखा है, किसका जो content marketing approach है, वो किस तरीके की है, कुछ इसके example देखेंगे, एक दो photos के इसके example देखेंगे, तो हमें clarity होगी कि आखिर अमूल कितनी perfect content marketing approach रखता है, there is a difference between approach and strategy, strategy एक overall goal को formulate करती है, approach उस goal को achieve करने के लिए हम approaches करते हैं, तो एक strategy को complete करने के लिए बहुत सारी approaches हो सकती है, उनी में से मैंने एक approach निकाल के रखी है, जो कि है अमूल की, information के लिए बता दूँ, अगर आप में से कोई अमूल का full form नहीं जानते हैं, तो इसका full form actually एक organization है, जिसका full form है, आनन्द Milk Union Limited, दूस्तों अगर मैं बताऊं आपको, जैसे मैंने आपको बताए कि इसकी जो content marketing approach है, वो है क्या, so next slide में आपको यहाँ पर दो images दिख रही होंगी, ये दोनो images मैंने इनके social media account से निकाली है, मैंने इनके blog को भी अच्छी तरीके से review किया, और वहाँ पर देखा कि blog के उपर ये content तो डालते हैं, बट उसमें consistency नहीं है, blog के content में इनकी consistency नहीं है, बट social media post के उपर इनकी content marketing approach कितनी solid है, आप believe नहीं कर सकते, आप इस photo को देखें और इस photo को देखें, मैंने बहुत सारी ऐसे companies देखी हैं, जो social issues पर नहीं comment करते, या social issues पर post नहीं करते, उन सब में अमूल बहुत तेजी से social issues पर post करता है, और अभी recently अगर आप इनके twitter account, या इनके instagram account को देखें, तो आप देखेंगी कितने social issues के उपर इनकी post आती है, अब इसके पिछे logic देखो, अमूल का जो logic है, या अमूल की जो social media marketing की team है, उसका logic देखो, आज के time में social media के उपर, social issues के उपर, कोई भी एक particular अगर social issue हो जाता है, तो उसके उपर कितना भर भर के traffic आता है, तो guys जरूरी नहीं है, हम अगर social media के उपर हमारा presence है, और social media के उपर हमें content डालना है, तो हम ये नहीं देखेंगे, कि हमेशा हम अपने product के बारे में, अपने service के बारे में, अपनी niche के बारे में, अपने type के लोगों के बारे में, अपने product में interest रखने वाले लोगों के बारे में ही बात करेंगे, it's not like that, एक बहुत बड़ी audience है आपका वेट कर रही एक बहुत बड़ा organic traffic आपका हमेशा वेट करता है इस चीज को Amul ने बहुत अच्छी तरीके से समझा इन post को आप देखिए खबरदार क्यों नहीं थे और यही इनकी जो marketing phase है और यहाँ पर आपको दिख रहा है कितने अच्छे तर रियान 2 का जो mission था उसका जो थोड़ा सा failure हुआ उसके उपर जो हमारे PM साब का reaction था उसको इन्होंने कितने beautifully यहाँ पर portrait किया है और साथ में कितनी अच्छी इन्होंने यहाँ पर tagline लिखी है राइट सो social issues को social topics को touch करने का जो इनका concept है वो बहुत unique है और इनको बहुत benefit करत है जैसा मैंने भी आपको बता है हमेशा आपको जरूरत नहीं होती है कि आपको अपनी main stream में ही चलना है बहुत सारी audience और भी है internet के उपर उस तक आप अपनी brand की awareness कैसे पहुझाएंगे तो आपको एक कोई जो centralized event है या centralized social issue है social cause है इस type से social issues ना कहें अगर हम social issues will be something different अगर हम करें social causes की तो social causes के ऊपर देखिए कितने अच्छी तरीके से ये post करते है ठीक है जो हमारे achievements है जो हमारे national achievements है उनको कितने अच्छी तरीके से ये post करते हैं वहाँ पर उन hashtags के ऊपर उनके पास बहुत जादा traffic आता है तो अगर मैं बात करूँ ये post actually मैंने लिए Instagram से और इसके अगर आप चेक करेंगे इनके Instagram account को जाकर आप चेक करें एक बार देखें और आपको देखने को मिलेगा कि जो इनका ये post बनाने का तरीका है ये कितना unique है और post का actually ये content है और ये content एक message दे रही है message दे रही है जैसा मैंने शुरुआत में बता है ये message किसी ना किसी को कुछ value जरूर provide कर रही है और साथी साथ जब मैं बात करता हूँ content की तो मैंने शुरुआत में वीडियों बताया था कि इसका दो motive होते है उसको value provide करना हो साथी साथ हमारा भी कुछ फाइदा हो आपका audience base बढ़ रहा है ठीक है आप केवल अपने product या service की marketing करके केवल अपने product या service को बेच के आप उतना बड़ा audience set नहीं create कर सकते है जो आपकी बात को समझे आपकी बात को सुने अमूल इस बात को अच्छी तरीके समझता है इनकी social marketing team इस बात को अच्छी तरीके समझती इस तो मैं आशा करूँगा कि आपको बहुत को समझ में आया होगा इन दो photograph से कि ये भी एक content marketing की approach हो सकती मैं बार बार ये कह रहा हूँ approach strategy में फर्क है strategy को दूसरी तरह से हम देखते है strategy में बहुत सारी approaches आ जाती है बहुत से लोग ये गलती करते है बहुत से चीज़े आप बहुत से programs होते है ऐसे बहुत से national level के events होते है जिनको आपको miss नहीं करना है और आपने जो आपकी brand image है उससे aligned आपको content तयार करके रखना है अब वो चाहे content आपका video के form में हो चाहे image के form में हो चाहे text के form में हो यहाँ पर मैंने actually example ले लिया image के form में बट आप देखें कितने अच्छी तरीके से इन्होंने इसको portrait किया है जहाँ पर यह जो इनका picturization है एक और चीज मैं आपको बता हूँ यह जो photo creative है इसमें इनकी वो जो एक तरीका होता है इनका represent करने का अपनी brand को वो जो यह pencil sketch type का बनाते वो भी यहाँ पर available जिससे जैसे ही आप देखेंगे कि य sketch हो सकता है आपको समझ में आजाएगा यह Amool का sketch है छोटा सा side में logo हुआ है बहुत अच्छी तरीके से इन्होंने इसको portrait किया है और 30,000 का जो मैंने यहाँ पर बताया आपको 30,000 के जो 30,000 के जो likes हैं इसके उपर यह क्यों है अगर इनकी एक normal ordinary post होती तो क्या उसके उपर इ उपर ले आए तो जरूरी नहीं है हर वक्त हम product बेचें service बेचें हमें बाकी audience को भी content देना है ताकि हम उनकी नजर में भी as brand बने रहें उनको भी समझ में आता रहें उनको भी पता चलता रहें कि भाई हाँ एक brand है Amool जो active है जब वो आपके content को देखेंगा आज platforms बहुत है Instagram है Facebook है Social की बात करेगा हम Social Media की बात करें Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn थोड़ा से professional हो जाता है बट content वहाँ पर भी आप डाल सकते है उसकी approach आपकी बदल जाएगी ठीक है थोड़ा professionally aligned content होगा उसकी approach बदल जाएगी बट content वहाँ पर भी डाला जाएगा तो ये तो Social Media के फिर blogs हो गए फिर YouTube जैसा इतना बड़ा platform जहां पर content की तो कोई कमी ही नहीं है तो आप इस बात को समझें कि किस तरीके से हम कौन सा अपना content है जिसको किस तरीके की approach देके हम रखेंगे अपने audience के सामनी एक बहुत basic सा example था बहुत छोटा सा example था मैं आशा करूँगा कि आपके दिमाग में रहेंगी इसी चोटी चोटी चीज है अब इस चीज को लेकर मैं एक separate वीडियो इसलिए बता रहूँ कि इंपॉर्टेंट पॉइंट है और कई बार आप जब कोई बड़ा वीडियो होता है जिस वीडियो में मेरा motive अलग होता है कुछ दूसरे topic को बताना उसमें अगर मैं चोटी से बात करूँगा तो आपसे मिस हो जाएगी सो गाइस मैं आशा करूँगा कि आप इस point को ध्यान रखेंगे मिलते हैं नेक्ट वीडियो में till then a very good bye